हलो फ्रेंड्स न्मस्कार वेलकम तो माई YouTube चैनल कुस्वाहा प्रोपटी मैं आपका दोस्त सनत कुमार दोस्तों एक्सपाट की राय में आपका स्वागत है आज हमारे गेस्ट पार्थ प्रोपरटी के ओनर संगीत यादोजी आयोए हैं स्वागत करते हैं हम संगीत जी आपक हम आईके अक्सेंड परपटगंज में real estate से related services प्रवाइड करते हैं तो यहां पर जो भी प्रसंस आते हैं रियले स्टेट से रिलेटेड अपनी क्वाईरी लेके उनकी तरफ से कुछ कुश्चन्स होते हैं उनको हम आज अपने इस चर्चा के विसाय में सामिल करेंगे तो कुछ questions होंगे जो मैं आप से जानना चाहूँगा जिन में से सबसे पहला और सबसे ज़्यादा चेर्चित जो questions है वो यह है कि यहां जो societies हैं 1989-1999 के आसपास के allotment और positions हैं तो इनका भविश्य क्या है सनज जी देखो ऐसा है कि यह पुरानी सुसाइटिय कोश्चन आपके क्लैन बिल्कुल करते हैं यह 9192 की allotment हुई है इनकी यह 30 से 32 साल पुरानी सुसाइटिया हैं अभी सुसाइटी काफी अच्छे हट तक बिल्कुल ठीक हैं complete हैं इसके किसी प्रकार की कोई दिक्करद्वा बात नहीं है लोग पूछते हैं कि कब होगा इन कितनी पुरानी है इनका क्या बविस होगा ऐसा कुछ नहीं है अभी सुसाइटी अच्छे से मेंटेन है और यह डीडिय की लैंड पे बनी हुई है फ्री होल्ट प्रोपर्टीज है जे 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 और लोग अगरा की प्रॉपर नहीं है और लोगों का कहना होता है कि इतनी सुसाइटियां पुरानी होने के बाद भी यहां जो है वो लगतार अपर की तरफ जा रहे हैं क्या इतने रेट होने चाहिए बुलकुल सुसाइटी बिलकुल नॉर्मल हैं बाकी लोकल कलोनियों के देखा जाए तो उनके लेंड कीमत और सुसाइटिवों की कीमत देखी जाए तो सुसाइटी तो फिर भी बिल्कुल रेट पे हैं अलाकि इनके रेट और ज्यादा होने चाहिए थे हमारे साफ से जो इतने नहीं है जेंटर लोकेशन के अकौटिंग उसके बावजूर इनके रेट उतने नहीं है जितना लोक संद्रा साल पहले वहां जो रेट थे लगभग साथ से पैंसेट हजार रुपए इसका रेट था और आज की डेट में अगर हम वहां रेट की बात करें तो मिनिमम्म दो लाक रुपए से कमर्सियर यूज वाली लेंड चे लाक रुपए घस तक चली गई है तो आप यह कहना सब्सक्राइब और नियर भाई यहां क्या सविदाएं सोचाइटी में तो सबी प्रकार की स्विदा है बच्चों की सेफटी है वाच्वेंट 24 वड़स होते हैं किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आज कर ज्यादा तर लोगों को कार पार्किंश्या ज्यादा हो रही है सुसाइटी में कार बार्किंग की स्विधा है बच्चों को इन्वार्मेंट खेलने का बहुत अच्छा सा महौल मिलता है खुला स्पेस है और सब सेंटर लोकेशन के देखा जाए तो पटपड़न इस बिल्कुल सेंटर लोकेशन है नियरभाई नेदिले रिलेस्टेशन आनल है और कौन-कौन सी बैंक के जो है फाइनस कर देती है यह डीडिये के अप्रूड लैंड फे वनिवी है फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है और इसमें एक्टी से 90 पर्शन लोन की सुविधा होती है आप किसी भी बैंक से ले सकते हो डिपेंड करता आपका इंटरेटल वेंट क प्रॉन अगर जो सी कलूनी मंडावली के बीच में टोटल एक सॉला कॉपरेटिव घृषिंग सुसाइटियां है इनमें ट्रांजेक्शन करना आपके हिसाब से कितना सुरच्चित है देखो परगंज गृषिंग सुसाइटी में ट्रांजेक्शन करना हेंडर पर्शन सेफ संगी जी बहुत ज़्यादा जरूरत या मुता बन चुका है आज के डेट में जैसे कि पुरानी सोसाइटी है तो लिमिटेड सोसाइटी मृटी स्टोरी है और उनके अंदर लिट की फैसलिटी मिलती है बाकी के बाकी आई पे श्वंसन के अंदर सारे ही फोर स्टोरी टावर्स हैं तो लिफ्ट उन पे एगर हम लगाने की बात करें तो आज कर चर्चा में चलना है इस विसाए में आप क्या कहना चाहिए असनद जी लिफ्ट की बात जहां तक आप कह रहे हैं तो यहां पे 116 से 90% सुसाइटी 90% बान लीजे की फोर स्टोरी हैं बिदाव लिफ्ट हैं और 10% बान लीजे की लिफ्ट वाली हैं तो अब उस जबाने में जब बनी थी तो लिफ्ट का इतना किसी के उसमें सोच नहीं थी कि आगे चलके बहुत से कोई प्राब्लम होगी बाट आज की आपने लिफ्ट लगाने के लिए विल्कुल एगरी हैं किसी प्रकार सुसाइटी को कोई दिख्कत नहीं होती है कुछ सुसाइटियां तो स्वयम खुद लगाती हैं जो होता है चार्ज करते हैं पर मेंबर से और कुछ लोग इंडिविजल परसनल अपने टावर में भी काला है उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद धन्यवाद कुसुआ जी